Hi to everyone, very good evening to all. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SSC wallah चैनल पे। A very very good evening, good evening, good evening. Alright, चलिए तो आइए जरा शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की, अपने आज के टॉपिक की। जैसे कि आपको थंबनेल के ऊपर लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा art and culture, तो art and culture के सेक्शन से करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से दोनों को मिलाते हुए जो सवाल बन सकते हैं उनको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, वेरी गुड इवनिंग। हाय पल्लवी, तुमने उसके नाम की जो धज्जियां उड़ाई है ना बेटा, ऐसे कौन करता है। Very very good evening. चलो एक बार इस सेशन को अपने फ्रेंड्स तक भी पहुंचा दीजिएगा, so that rest of the student can also join the session. आते हैं हम लोग आज के टॉपिक की तरफ। इंटरेस्टिंग टॉपिक है और उम्मीद करेंगे कि आप सारे क्वेश्चन के आंसर्स कर पाएं। ठीक, इसी के साथ में ऑस्ट्रेलियन ओपन समाप्त हो चुका है, इसके ऊपर मैंने शॉर्ट वीडियो कर दिया है, क्लास के बाद में उसे चेकआउट करिएगा। एंड रोहन बोपन्ना जीत चुके हैं, तो इसके ऊपर शॉर्ट वीडियो है, क्लास के बाद में उसे जरूर से चेकआउट करना। ठीक, तो आगाज किया जाए। ऑल आर हियर, जय Jagannath. Very good evening, good evening, जय श्री कृष्णा। हम्म, सब रेडी? एक बार थम अप करो फटाफट से, तो चलें फिर। आ निंजा भैया कैसन बा, शुभ संध्या, good evening, good evening, good evening. आइए तो आगाज करेंगे यहाँ पे और चलते हैं सबसे पहले सवाल की तरफ। लेकिन आपको ये बता दें कि इस सेशन के अंदर जितने भी क्वेश्चंस होंगे, चाहे आप यूपी वाला पेपर देने चाहो, चाहे जीडी का पेपर दो, चाहे एलपी का पेपर दो, ये बदलेगा नहीं, है ना। कई बार होता है ना कि आप लोगों के दिमाग में ये रहता है कि ये बदल जाएगा क्योंकि हमारा पेपर दूसरा है, तो ये वो सेक्शन है जो नहीं बदलेगा। ठीक है, जो है वो है। तो जरा कायदे से इसके क्वेश्चंस के आंसर करिएगा। Here comes the first question. पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आता हुआ, बताइए। गोल मेला, ये जो फेस्टिवल है अभी हाल ही में सेलिब्रेट किया गया, आपको बताना है कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है। Very good evening, good evening. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उधमपुर, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इसका आयोजन किया गया। ये मैंने आपको सुबह पढ़ाया था, मैंने आपसे कहा था कि जगन्नाथ, जगन्नाथ जो मंदिर है कहाँ पर, जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में, उधमपुर में, वहां पे इसका सेलिब्रेशन किया गया है, वहां पे ये फेस्टिवल मनाया गया है। अगर आपसे पूछा जाता है जगन्नाथ टेम्पल ओरिजिनली कहाँ पर है, तो पूरी उड़ीसा के अंदर आपको ये मिलता है। कब बनाया गया? तो ये बनाया गया है ट्वेल्थ सेंचुरी में। कौन सी डायनेस्टी ने इसको बनवाया था? तो गंगा डायनेस्टी ने इसको बनवाया था। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि ये कौन से स्टाइल का है, अगर आपसे स्टाइल पूछा जाए तो ये कलिंगा स्टाइल का है।
कौन से स्टाइल का है? कलिंगा स्टाइल का है। लेकिन अगर आपसे अयोध्या मंदिर पूछा जाए, यानी कि जो अभी अभी आप देख रहे हैं राम मंदिर, जहां पे कितना सारा चढ़ावा चढ़ रहा है, है ना, अनलिमिटेड, तो अयोध्या मंदिर जो है ये आपको नागारा स्टाइल का देखने को मिलेगा। और इसी तरीके से पद्म स्वामी टेम्पल, ठीक है, पद्म स्वामी टेम्पल जो कि केरला के अंदर है, ये आपको कैसे स्टाइल का मिलेगा? तो ये आपको द्रविडियन स्टाइल का देखने को मिलेगा, ठीक है ना। इतने फैक्ट्स आपको मालूम होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू पे आइए, बताइएगा सवाल कहा जा रहा है इसमें से कौन सी ऐसी जगह है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ऐसी कौन सी जगह है जहां पे आपको ममानी एथनिक फूड फेस्टिवल देखने को मिला? हाँ न्यू गाइडलाइंस भी आई हैं। अरे योगी बाबा को गुस्सा आ गई, बोले इतनी भीड़ ऐसन कैसन चलेगा, तो उन्होंने नई गाइडलाइंस भी जारी कर दी। <laughs> चलो बताएं। Very good evening, good evening. इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? लद्दाख के अंदर इसका सेलिब्रेशन किया गया है। ध्यान रखिएगा ये क्या है, ये एक फूड फेस्टिवल है जिसके अंदर लद्दाख में जितने भी गांव वगैरह हैं, जितने विलेजेस हैं, उन सबका यहाँ पे फूड एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज किया गया था और यहाँ पे लद्दाख में जितने गांव हैं सबने पार्टिसिपेट किया था। अगला मोजोज, ये क्या है? एक फेस्टिवल मनाया गया। आपको बताना है कि ये जो फेस्टिवल है ये कौन से स्टेट में मनाया जाता है। यहाँ पे क्या होता है? यहाँ पे बफेलो फाइट आपको देखने को मिलेगी। कौन से राज्य में है आपको बताना है कि ये फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, ठीक है। नौ साल के बाद में इसका आयोजन किया जा रहा है। आंसर, हाँ ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी राम मंदिर बना है, बिल्कुल। असम, असम, ऑलराइट, इसका राइट आंसर क्या होगा? असम के अंदर। लेकिन असम में भी कहाँ पर है? तो ये आपको मिलेगा माजुली द्वीप पर, माजुली आइलैंड पर। और ये जो आइलैंड है ये आपको कौन सी नदी के ऊपर देखने को मिलेगा? तो ये आपको ब्रह्मपुत्रा के ऊपर देखने को मिलता है। असम के अंदर इसको डिस्ट्रिक्ट का भी दर्जा दिया गया है और ये पूरे विश्व का, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा रिवराइन आइलैंड है। क्या है? पूरे विश्व का सबसे बड़ा रिवराइन आइलैंड भी है, जिसका नाम क्या है? माजुली द्वीप। अगला सवाल, इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जहां पे कोकबोरोक डे सेलिब्रेट किया गया? जो बच्चा सुबह रेगुलर आता है करंट अफेयर्स के क्लास में, उसे इन टॉपिक्स में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। लेकिन आप सोचो कि अरे मैं तो एलपी के लिए पढ़ रहा हूँ तो मैं ये क्लास क्यों करूंगा सुबह वाली, अरे मैं तो जीडी के लिए पढ़ रहा हूँ तो मैं क्यों क्लास करूंगा। करंट अफेयर्स जीके कभी किसी भी एग्जाम के लिए नहीं बदलता, ठीक है। तो शिद्दत से क्लासेस को करिए, अटेंटिव रहिए, आंसर बनेंगे, सिलेक्शन होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? त्रिपुरा। नंबर बताओ, एडिशन बोलो, एडिशन।
नो हीरोपंती, फटाफट से एडिशन बताइए कौन सा एडिशन था जो अभी हाल ही में मनाया गया। कोकबोरोक डे नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी को, त्रिपुरा का हैप्पी वाला बर्थडे, त्रिपुरा का हैप्पी वाला बर्थडे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी को होता है। आपको बताना है एडिशन, एडिशन, एडिशन बताएं, फोर्टी सिक्स एडिशन, ऑलराइट। कौन सा एडिशन मनाया गया? फोर्टी सिक्स एडिशन। और ये क्या है? ये लैंग्वेज है, ये भाषा है, कहाँ की? त्रिपुरा की। और त्रिपुरा की ये एक ऑफिशियल लैंग्वेज है। क्या है? This is a official language, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताइए नाइन्थ एडिशन ऑफ पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ पे मनाया गया? बताओ यार, कितनी मेहनत करते हैं तुम्हारे लिए, लेकिन उसके बावजूद नहीं पता है ना। <laughs> बताओ। तो ये भाई पक्के टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तो पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, वहीं पर इस फेस्टिवल को मनाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है कि ग्रेट हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ होता है तो ये भी अरुणाचल के अंदर होगा। लेकिन अगर पूछा गया हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ होता है तो ये नागालैंड के अंदर होता है, ठीक है। अगर पूछा जाता है इन केस, सपोज करिए क्वेश्चन यहाँ पे ये बताना आपसे कि ये बताओ ये जो ग्रेट हॉर्नबिल है ये कहाँ की स्टेट बर्ड है, है ना, कहाँ का आपको ये पक्षी के रूप में देखने को मिलता है, तो ये अरुणाचल प्रदेश है और केरला के अंदर भी आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है ना। इन दोनों जगह पर ये आपको देखने को मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बाटी बनाते हुए क्लास कर रहे हो तो हम लोगों को कौन पूछेगा, थोड़ा थोड़ा हम लोग के पास भी भिजवा दो। हाँ मैम, मॉर्निंग से आ, आपके कितने क्लास होते हैं? अच्छा, एक सुबह सात बजे करंट अफेयर्स होता है, फिर साढ़े आठ बजे पेड क्लास होता है ज्योग्राफी का, और फिर अभी ये क्लास होता है, बस इतना ही क्लास तो लेते हैं, ठीक है। अगला जलीकट्टू फेस्टिवल बताइए, बुल टेमिंग फेस्टिवल जलीकट्टू कहाँ पे मनाया जाता है? तो ये फेस्टिवल कहाँ होगा? इसका आयोजन होता है तमिलनाडु के अंदर। ध्यान रखिएगा ये फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है पोंगल के टाइम पर, और पोंगल फेस्टिवल जो है ये चार दिनों का फेस्टिवल होता है, और इसमें जो तीसरा वाला दिन होता है, थर्ड डे जो होता है, उस दिन आपको जलीकट्टू फेस्टिवल देखने को मिलेगा। अगर पूछा जाए कि क्या इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने प्रतिबंध लगाया था, जी हाँ, कुछ समय के लिए बैन लगाया गया था, लेकिन आर्टिकल नंबर 29 का इस्तेमाल करते हुए जो प्रतिबंध लगा था वो प्रतिबंध हटा दिया गया था। इसमें क्या होता है, बुल टेमिंग आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए, हाँ चार बजे भी होता है, यस जीके का क्लास। चलिए बताइए, Whose birth anniversary does Guru Gobind Singh Jayanti, also known as Prakash Utsav? आपको बताना है प्रकाश उत्सव जो है वो यहाँ पे कौन से गुरु जी के नाम के साथ में जुड़ा हुआ है, बताइए।
हाँ पुष्पू भैया, थैंक यू सो मच। <laughs> इसका राइट आंसर क्या होगा? Guru Gobind Singh ji is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आइए, ध्यान से आंसर करना। सवाल में आपसे पूछा जा रहा है Indian Institute of Technology Kharagpur, ठीक है, and Archaeological Survey of India. आपको बताना है कि इसमें से कौन सी ऐसी जगह है, कौन सा ऐसा शहर है जहां पे अभी हाल ही में 800 बीसी के समय का कुछ एविडेंसेस पाए गए हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में मैंने आज ही आपको पढ़ाया था, ज्ञानवापी मॉस्क्यू के बारे में, ठीक है। ये कहाँ पर है? ये आपको वाराणसी के अंदर देखने को मिलेगी। किस लोकेशन पे आ रही है ये? तो ये काशी विश्वनाथ कॉरिडोर जो बनाया जा रहा है वहां पर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। इसका आंसर बताओ। वादनगर, वादनगर, पालनपुर, अच्छा कुछ पालनपुर के साथ में है, कुछ वादनगर के साथ में, सोच लो एक बार डिसाइड कर लो। मैम आप करंट अफेयर्स बताते हो, दोस्त ने बताया लेकिन कब पढ़ाते हो ये नहीं बताया, ना इंसाफी तुम्हारे साथ। करंट अफेयर्स का क्लास रोज सुबह सात बजे होता है और कल संडे है तो पूरे हफ्ते का रिवीजन भी होगा कल सुबह, ठीक है। चलिए इसका आंसर क्या होगा? वादनगर। अगला सवाल बताइए। क्वेश्चन में आपसे कहा जा रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर सोलिगा ट्राइब रहती है और ये जो ट्राइब है ये किस चीज के लिए जानी जाती है? शहद को इकट्ठा करने के लिए जानी जाती है। आप सबको ध्यान होगा कि सुंदरबन, सुंदरबन जो हनी है इसको अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया और ये जीआई टैग किसको मिला है? वेस्ट बंगाल को मिला है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक और हनी है कहाँ का? जम्मू एंड कश्मीर का, उसको भी जीआई टैग दिया गया। ये ट्राइब, ये ट्राइब कहाँ मिलेगी? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर बनेगा कर्नाटका के अंदर आपको ये ट्राइब देखने को मिलेगी। अगला सवाल बताइए, कहा जा रहा है गंगरेडू मेलम, ये अभी हाल ही में फेस्टिवल मनाया गया, कब? मकर संक्रांति के समय पर। आपको बताना है कि कौन से दो राज्यों के द्वारा इसका आयोजन किया गया। Name the state. K T M, ओहो इतना शॉर्ट फॉर्म, कोई इसके नोट्स मत बनाना। जैसे कि मैं देख पा रही हूँ एक स्टूडेंट कह रही है या कह रहा है कि मैम यहाँ पे लिखिएगा तो क्लियर लिखिएगा, आपको इसके नोट्स नहीं बनाने बेटा, ये सब मैंने सुबह आपको पढ़ाया है, चार बार थोड़ी ना नोट्स बनाए जाते हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश के अंदर ये सेलिब्रेट होता है। ध्यान रखिएगा जब हम मकर संक्रांति बोलते हैं तो मकर संक्रांति नॉर्थ इंडिया में होता है। खिचड़ी, कौन सा? खिचड़ी। खिचड़ी वाले दिन पे बस नानी के यहाँ जाना अच्छा लगता है क्योंकि नानी पैसे देती हैं, है ना। तो ये खिचड़ी कहाँ आएगा? तो ये आपको मिलेगा यूपी के अंदर, राइट। इसी के तरीके से आप देखेंगे तो अलग अलग जगह पे अलग अलग फेस्टिवल्स होते हैं, जैसे कि इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल, ये कहाँ पर होता है? तो ये आपको गुजरात के अंदर देखने को मिलेगा। कहाँ? गुजरात के अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताइए कहा जा रहा है कि काई चटनी, ओहो देखो तो क्या आई है, चटनी आई है भाई, चटनी, इसको जीआई टैग मिला है। तो पहले तो तुम ये बताओ ये काई चटनी दूसरा नाम क्या था और कौन से स्टेट में जीआई टैग मिला है? जल्दी। सबकी नानी नहीं देती? अरे यार कैसी बात की है, सबकी नानी देती है, भले ही दस रुपए दे, नानी तो देती है पैसा। हम्म हाँ बिल्कुल सुदीप बताएं। उड़ीसा, इसका दूसरा नाम तो बताओ पहले मुझे। शिमलीपाल, करेक्ट। क्या होगा? शिमलीपाल। और मैंने आपको पढ़ाया था कि शिमलीपाल उड़ीसा के अंदर अब क्या बनाया जाएगा? Black tiger, black tiger safari बनाया जाएगा, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए काई चटनी, ये काई चटनी किससे बनती है? वो जो लाल वाली चींटियां होती है ना, वो जो रेड वाली आंट होती हैं, जो चींटियां होती हैं, इससे ये चटनी बनाई जाती है, लेकिन काफी न्यूट्रिशियस होती है। अब मेरे को नहीं पता, मैंने नहीं खाई और ना मैं खाऊं, sorry, I am purely vegetarian. अगला देखिएगा, इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल कहाँ पे? कैमल फेस्टिवल आपने अभी ज्वाइन किया है तो क्या पिछली सारी क्लासेस लेनी पड़ेंगी? मंथली करंट अफेयर्स पढ़ लेना, क्योंकि अब जो छूट गया वो तो छूट गया है, अब उसको कवर करने बैठोगे तो टाइम टेकिंग प्रोसेस होगा। जनवरी का कंपाइलेशन पढ़ाएंगे, उसे पढ़िएगा। हम्म बताएं इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? बीकानेर, राजस्थान के अंदर। तो कैमल फेस्टिवल कहाँ पर? राजस्थान के अंदर। अगर पूछा जाए पुष्कर मेला, कौन सा मेला? पुष्कर मेला, तो ये भी कहाँ? राजस्थान के अंदर। अगर पूछा जाए डेजर्ट फेस्टिवल, डेजर्ट फेस्टिवल, तो ये भी कहाँ? राजस्थान के अंदर। और अगर पूछा जाए कि ये पूरा का पूरा जो साल है ये किसको डेडिकेटेड है, तो यूएन ने ये पूरा जो साल है इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स, यानी कि ऊंटों को पूरा का पूरा जो साल है वो डेडिकेट किया है। कौन सा वाला? 2024 वाला, ठीक है। तो 2023 किसके लिए था बताएं? 2023 किसके लिए था? अरे सोनाली ऐसे नहीं करते, बताएं।
हम्म, हाँ, ये ऑप्शन आंसर मत मार्क कर देना, ये गलत ऑप्शन है ना, तुम जयपुर को यूपी में मार्क कर दो। हाँ ऐसा कर सकते थे वैसे तो। हाँ कल ज्योग्राफी का क्लास होगा। यार तुम लोग टेलीग्राम का ही नहीं देखते हो? टेलीग्राम पे मैसेज ड्रॉप किया तो है कि कल ज्योग्राफी का क्लास होगा पेड बच्चों का आठ बजे से लेके साढ़े नौ बजे तक। टेलीग्राम ज्वाइन करके म्यूट कर देते हो, फिर पूछते रहते हो। इसका आंसर क्या बनेगा? मिलेट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, बताइए With which of the Indian state is the dance drama known as Yakshagana is associated? आपको बताना है कि जो डांस फॉर्म है ये इनमें से कौन से राज्य के अंदर परफॉर्म किया जाता है, कौन से राज्य में परफॉर्म किया जाता है। मंथली करंट अफेयर्स हम पढ़ाएंगे बेटा, जब ये मंथ खत्म होगा तो उसके बाद जो भी संडे आएगा उस दिन हम पढ़ाएंगे, हम ही पढ़ाएंगे। बस सात बजे रोज क्लास में आओ, पता चल जाएगा कब मंथली आएगा कब वीकली आएगा। कल है संडे तो कल होगा वीकली। ठीक है, बताएं। इसका आंसर ओडिशा किया है कुछ बच्चों ने, हैं? इसका राइट आंसर क्या बनेगा? कर्नाटका इसका करेक्ट आंसर बनेगा। अगर आपसे पूछा जाता है कि ये जो ड्रामा डांस है ये एक्चुअल में पूरी रात भर चलता है, जिसकी वजह से स्पीकर्स वगैरह का इस्तेमाल होता है। लेकिन मैंने आपको करंट के क्लास में पढ़ाया था कि स्पीकर्स का जब रात में इस्तेमाल होता है तो उससे नॉइस पोल्यूशन बढ़ता है, जिसकी वजह से कर्नाटका हाईकोर्ट ने इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया हुआ था। तो 2022 के बाद में इसका आयोजन नहीं हुआ और अब जाके इसका आयोजन अभी जनवरी में किया गया था। तो इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Karnataka is the correct answer. अगला सवाल, विच इंडियन स्टेट, इनमें से कौन सा ऐसा भारत का राज्य है जहां पे लांजिया शौरा पेंटिंग्स और डोंगरिया कोंड शॉल, इन दोनों को जीआई टैग दिया गया है? दोनों को जीआई टैग दिया गया है, बताइए। हम्म, for all the examinations, all the examinations. चलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? उड़ीसा के अंदर अभी हाल ही में ये जीआई टैग दिया गया है। ये पेंटिंग का नाम याद रखिएगा, very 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 important painting. अगर आपसे पूछा जाता है कि ये बताइए वुडन पेंटिंग को या फिर वुडन क्राफ्ट को अभी हाल ही में जीआई टैग मिला, ये कहाँ पे मिला है? ये लद्दाख के अंदर मिला है। अगर आपसे पूछा जाता है कि लकड़ी के ऊपर जो कलाकारी होती है वो बहुत फेमस कहाँ पर होती है, तो वो आपको मैसूर के अंदर मिलेंगी। आप मैसूर जाइए, श्रीरंगापट्टनम जाइए, इतनी खूबसूरत वहां पे आपको पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी, लकड़ी के ऊपर वो लोग बनाते हैं, इट्स ब्यूटीफुल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताइए। कहा जा रहा है अभी हाल ही में शहद।
राइस, तंगाई साड़ी, इन सभी को मिला है जीआई टैग। आपको बताना है कौन से स्टेट में। अगर हम जीआई टैग की बात करें तो अपने यहाँ पर इसके लिए जो बिल है वो 1999 में आता है। इसको कानून कब बनाया जाता है? 2003 में ये कानून एक एक्ट बनाया जाता है। 2004 2005 में पहला जीआई टैग दिया जाता है। किसको मिलता है? दार्जिलिंग टी को। किसको मिलेगा? दार्जिलिंग की चाय को। बताएं। वेस्ट बंगाल अभी बताया था आपको सुंदरबन के अंदर क्या मिलेगा? हनी मिलेगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या बनेगा? वेस्ट बंगाल। अगला, in which Indian state was a tenth century inscription found written in both Kannada and Sanskrit? आपको बताना है कि अभी हाल ही में ऐसी कौन सी जगह है जहां पे टेंथ सेंचुरी का एक इंस्क्रिप्शन पाया गया है, ठीक है, जिसके ऊपर कन्नड़ और संस्कृत दोनों भाषाएं लिखी हुई हैं। बताएं। एक तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो क्लास में बीच में ज्वाइन करते हैं, बहुत गलत बात है। आधे घंटे का या मुश्किल से थर्टी फाइव मिनट्स का क्लास होता है, उसमें भी देर से ज्वाइन करते हो। इसका राइट आंसर क्या बनेगा? गोवा। अरे अरे अरे, कर्नाटका का पढ़ाया भैया मेरे, गोवा पढ़ाया था, खा गए, गोवा पढ़ाया था, कर्नाटका नहीं पढ़ाया था। अगला, where did the national street food festival 2023 concluded? आपको बताना है कि अभी हाल ही में स्ट्रीट फूड फेस्टिवल कहाँ पे मनाया गया, जहां पे जीरो वेस्ट के ऊपर फोकस किया गया है। ये फेस्टिवल कहाँ पर मनाया गया है? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली के अंदर इसका आयोजन हुआ है। मैंने आपको बताया था कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी के उपलक्ष्य में हमारा संविधान हमारा सम्मान, है ना, कुछ ऐसा एक कैंपेन लॉन्च किया गया था। और ये कैंपेन भी कहाँ पर आया था? तो ये भी दिल्ली के अंदर देखने को मिला। किसने लॉन्च किया था? तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, है ना, जगदीप धनखड़ जी, इनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। ओके, और अभी आपने देखा कि रिपब्लिक डे जो है वो सेवेंटी फिफ्थ एडिशन का सेलिब्रेट किया गया है। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट पे आओ, बताओ ट्वेल्थ नंबर का दिव्य कला मेला कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया? ट्वेल्थ नंबर का दिव्य कला मेला कहाँ पे मनाया गया है?
जल्दी आंसर करें। इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सूरत के अंदर इसका आयोजन किया गया, ठीक है। पहली बात ये क्या है? दिव्य कला मेला है, यानी कि जो अपने देश के अंदर दिव्यांगजन है उनके लिए यहाँ पर इसका आयोजन किया गया। सूरत में, सूरत का मतलब क्या हो गया? गुजरात के अंदर इसका आयोजन हुआ। अगर आप सूरत देखोगे तो सूरत आपको कौन सी नदी के किनारे मिलेगा? तापी नदी के किनारे मिलेगा। सूरत और भी क्यों जाना जाता है? क्योंकि उसकी सूरत जो है वो बड़ी भोली सी है, है ना। मैंने आपको एक लाइन बताई थी, I was just going through Gopal Das ji के बहुत सारे थॉट्स आते रहते हैं, तो मैंने आपको एक थॉट बताया भी था कि गोपाल दास जी ने बोला था कि लड़कियों में लड़कियों में अकल होना बहुत जरूरी है, क्योंकि सूरत तो गुजरात में भी है। याद आया? तो सूरत मैंने आपको बताया था उस दिन कि this is famous for diamond cutting. किस चीज के लिए जाना जाता है? डायमंड कटिंग के लिए इसको जाना जाता है। लेकिन अगर आप देखें सूरत के अंदर एक किलोमीटर की आपको स्लैग रोड भी देखने को मिलती है। ये स्लैग रोड किसकी सहायता से बनाई गई है? जो वेस्ट मटेरियल होता है ना, जो वेस्ट मटेरियल, उससे यहाँ पर इसको बनाया गया है, ठीक है। This is very important. अब यार तुम लोग ऐसे लड़कियों की बेइज्जती ना किया करो, ठीक है। हमने तो तुम्हें बस एक बात बताई, तुम तो सीधे दिल पे ले लेते हो। चलो बताओ, कहा जा रहा है where does the ritual theatre, जिसका नाम क्या है? मुदियट्टू। आपको बताना है कि ये किससे जुड़ा हुआ है, क्योंकि यूनेस्को की इनटेंजिबल इनटेंजिबल लिस्ट के अंदर रखा गया है। नेम द स्टेट. भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, ओहो दूर खड़ी शर्माए, आए हाय। ये वैसे अगर आप नौकरी को बोलें तो ज्यादा अच्छा लगेगा, है ना। चलो, जब हम यूनेस्को की बात करते हैं तो यूनेस्को में एक तो देखो इंटेंजिबल होती है, एक टेंजिबल होती है। अब इंटेंजिबल में देखोगे तो आप सबको मालूम है कि अब कितने हो चुके हैं टोटल, आपको पंद्रह मिलेंगे। लेटेस्ट वाला क्या है? गरबा डांस फॉर्म। क्या है? गरबा डांस फॉर्म आपको मिलेगा। हाँ जी, सी बता रहे हो, सी बिल्कुल सही जवाब। इसका आंसर क्या होगा? केरला होगा। अगर आपसे पूछा जाता है ढोलू कुनिथा, ढोलू कुनिथा, तो ये क्या है? फोक डांस है, लोक नृत्य है, ठीक है। कहाँ परफॉर्म होता है? तो कर्नाटका के अंदर इसको परफॉर्म किया जाता है। कई बार यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। चलिए, Guinness book of world record latest tabla ensemble took place, जहां पे इतने सारे तबला वादक आए थे जिन्होंने तबला परफॉर्म किया था। आपको बताना है कि वो कौन सी जगह है, वो कौन सी जगह है।
अरे मुस्कान दीदी कहाँ थी तुम? इसका राइट आंसर क्या होगा? ग्वालियर। क्या होगा? ग्वालियर। अब देखो यहीं पे क्या होता है, तानसेन समारोह का आयोजन होता है एमपी के अंदर, कहाँ? ग्वालियर में। और अभी हाल ही में यहाँ पे Guinness book of world record भी बना है। ये गिनीज रिकॉर्ड जो है यहाँ पे कितने तबला वादक थे? करीबन 1500 आपको तबला वादक देखने को मिलेंगे। ये किससे जुड़ा हुआ है? तानसेन जी के नाम के साथ में जुड़ा हुआ है। अब देखो यहाँ पे लखनऊ लिखा है, है ना, तो आजकल लखनऊ जो है वो सुर्खियों में नहीं चल रहा है, बट ये जो वाराणसी है ये चल रहा है। क्यों? वही Gyanvapi mosque and Kashi Vishwanath corridor या फिर टेम्पल। ये सुबह मैंने आपको पूरा पढ़ाया था। अगला बताइएगा, कौन सा इनमें से ऐसा राज्य है जहां पे निर्मला सीतारमन जी के द्वारा इनोग्रेट किया गया कृष्ण वेणी संगीत निरंजनम? बताएं कहां पर इसको इनोग्रेट किया गया? भाई आज हो चुकी है 27 तारीख, है ना, और थर्टी फर्स्ट आने वाला है, इकोनॉमिक सर्वे आएगा, उसके बाद में बजट आएगा, ठीक है। बताएं इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? This is Andhra Pradesh के अंदर अभी हाल ही में इसको लॉन्च किया गया है। आंध्र प्रदेश का नाम आएगा तो सिंपल सी बात है, अमरावती का नाम आएगा। अमरावती ये जगह की बात कर रहे हैं, नदी की बात नहीं कर रहे हैं। ये क्या है? एक प्लेस है, कौन सी नदी के किनारे पर है? तो ये आपको कृष्णा नदी के किनारे मिलेगी। लेकिन अगर मैंने राम राम, अगर मैंने बोला अमरावती नदी, है ना, अगर मैंने बोला अमरावती नदी रिवर, तो ये किसकी सहायक नदी है? ये किसकी सहायक नदी है बताइए? हाँ, किसकी सहायक नदी है? ओके, स्काई, स्काई, बताएं बताएं, इकोनॉमिक्स पढ़ाई जाए। अच्छा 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 अच्छा, अरे नदी का नाम बताओ भाई, किसकी सहायक नदी है? कावेरी, वेरी गुड। किसकी सहायक नदी है? तो ये कावेरी की सहायक नदी आपको मिलेगी। अगले सवाल पे आइए, मेरा गांव मेरी धरोहर, आप सबको ध्यान होगा कि इसको अभी हाल ही में लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा या मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। जी किशन रेड्डी जी, आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सी वाली लाइक फील्ड के अंदर ये होगा, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो कल्चरल डाइवर्सिटी है उसको यहाँ पे दिखाने के लिए इसको लॉन्च किया गया। Ministry of culture and ministry of tourism, इन दोनों ने मिलकर इसको लॉन्च किया, ठीक है। अगले पे आइए, बताइए डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी का एक वैक्स स्टेचू, ठीक, ये कहाँ पर रखा गया है? और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है महापरिनिर्वाण डे, ठीक है। ये दिन कब था? सिक्स ऑफ दिसंबर को, ये इनकी डेथ एनिवर्सरी थी। अगर पूछा जाए कि इनकी बर्थ एनिवर्सरी कब होती है, यानी कि हैप्पी बर्थडे कब होता है, तो फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को इनका हैप्पी बर्थडे होगा। बताएं।
अरे ये बुलेट सीरीज ही है बेटा, उसी के अंदर art and culture शुरू किया है। बोला नहीं था आपसे 27 तारीख से टॉपिक वाइज चलेंगे, तो सॉल्व करो। सारा ध्यान इस पे कब होगा, उस पे कब होगा, फलाने पे कब होगा, जो चल रहा है वो नहीं पढ़ना है ना, क्योंकि इसको पढ़े बिना सिलेक्शन हो रहा है। चलिए जयपुर वैक्स म्यूजियम के अंदर, अच्छा तो यहाँ पे किसी और का भी तो वैक्स स्टेच्यू अभी आया था, विराट कोहली। कौन? विराट कोहली, तुम्हारे चीकू भैया है ना। और ICC player of the year का खिताब किसको गया? तो ये भी चीकू भैया को गया है। किसको? चीकू भैया को ये खिताब दिया गया है। अगला बताइए, फेस्टिवल ऑफ लाइट ये 7 दिसंबर से 15 दिसंबर के बीच में सेलिब्रेट किया गया। आपको बताना है कि इस फेस्टिवल का नाम क्या है। हाँ मेरा स्टैचू भी तुम बनवा दो, कुछ भी मतलब। चलिए इसका राइट आंसर क्या बनेगा? हनुका। क्या हो जाएगा? हनुका। ठीक, फेस्टिवल याद रखिएगा। अच्छा एक और फेस्टिवल होता है, that is Navroz festival. इसे हम क्या कहते हैं? पारसियों का या फिर पर्शियन का नया साल होता है, न्यू ईयर, इसको भी सेलिब्रेट किया जाता है। ये फेस्टिवल भी कई बार पेपर में आता है। अगला सवाल बताइएगा, गुजरात से इसमें से कौन सा ऐसा डांस है जिसको यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है? बताएं कौन सा डांस है जिसको यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया? तो ये क्या होगा? गरबा डांस फॉर्म अभी हाल ही में शामिल हुआ है। अगर हम गरबा डांस से पहले की बात करें तो उससे पहले कौन सी पूजा? दुर्गा पूजा। कहाँ की? वेस्ट बंगाल की। इसको इनटेंजिबल लिस्ट में शामिल किया गया था और ये फोर्टीन्थ नंबर का था। कौन से नंबर का था? फोर्टीन्थ नंबर का था। लेकिन अगर हम बात करें 41 और 42 टेंजिबल के अंदर तो क्या बनेगा? 41 और 42, तो यहाँ क्या आएगा? शांति निकेतन या फिर विश्वविद्यालय, कहाँ? वेस्ट बंगाल का। और फोर्टी सेकेंड क्या आएगा? होसाला डायनेस्टी के समय का होसाला टेम्पल। ठीक है, ये दोनों आपको याद रखने, पेपर में सवाल बनते हैं। अगला सवाल, इंडियन ओरिजिन राइटर जिनको सिंगापुर का हाईएस्ट आर्ट अवार्ड दिया गया, आपको बताना है उनका नाम क्या है। बिल्कुल करेक्ट अभिषेक, राइट। देखिए आप सभी लोग जानते हैं जैसे कि रमन मैग्सेसे अवार्ड है, है ना, इसे हम कहते हैं एशिया का नोबेल अवार्ड। और रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है ये कौन देता है? फिलीपींस के द्वारा दिया जाता है। ये अवार्ड किसको मिला था? रवि कानन जी को दिया गया। अब आपसे पूछा जा रहा है ये अवार्ड।
हम्म हम्म सूरत करेक्ट सुरजीत, हाँ जी बताएं, तुक्का मत लगाएं, तुक्का कतई ना लगाएं। सी मीरा चंद, मीरा चंद, अरे वाह वेरी गुड। चलिए बहुत बढ़िया। अगला सवाल, Oxford University Press world of the year किसको दिया गया? Oxford world of the year, world of the year. इतना खुश काहे हो रहे हो मीरा के नाम पे? हाँ, ओपन एआई वाली याद आ गई क्या तुम्हें? चलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? रिट्स इस बात के शब्द को रखा गया था। अगला, What was the professional of B N Goswami who recently passed away at the age of 90? आपको बताना है कि इनका जो नाम है वो कौन से क्षेत्र से जुड़ा है और इनकी डेथ हुई है जब ये 90 साल के थे। बताएं, name the field, name the field. इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा? हिस्टोरियन। क्या हो जाएगा? Historian is the correct answer. ठीक है, अगला, Where was the first ever Mahakumbh of Divyangjan, Mahakumbh of Divyangjan held, बताइए किस जगह पर? देखो अगर आपसे पूछा जा, हाँ चार्मिंग, वेरी गुड, बताएं बेटा, तुमको आशीष जरा से भी शर्म नहीं आ रही है, तुम अकेले अकेले बाटी चोखा के बारे में डिस्कशन कर रहे हो, मतलब हम लोग को क्या मन नहीं करता है फिर ऐसे खाने का? गलत बात है, खाने वाने की बातें नहीं की जाती हैं। ठीक है, देखो कुंभ मेले की बात होगी, प्रयागराज, नासिक, उज्जैन, हरिद्वार, ये हो गया कुंभ के बारे में। अब बताओ, ओके गणेश, चलिए इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये बनेगा वाराणसी। करेक्ट। क्या है वाराणसी? वाराणसी कौन सी नदी के किनारे हो जाएगा? तो ये हो गया गंगा रिवर, ये हो गया संगम, मथुरा हो गया यमुना, और अयोध्या हो गया सरयू रिवर। ठीक है, तो ये सारी नदियां याद रखेगा। अगला, Who was the author of the book Monsoon? ये पेपर में पूछा गया था, बताएं। Monsoon, a poem of love and longing, ये किताब किसकी है? इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या बनेगा? अभय कुमार की किताब है मॉनसून वाली, अभी पेपर में पूछी भी गई थी। अगला, फेस्टिवल ऑफ लाइब्रेरीज दिल्ली के अंदर इनोग्रेट किया गया, आपको बताना है कि किसके द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। यार हम सुबह सुबह खाने की चीजें इसलिए बताते हैं भुवनेश कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, है ना, <laughs> ऐसे शाम को खाने की बात नहीं की जाती। इसका राइट आंसर क्या होगा? द्रौपदी मुर्मू जी। अभी आपने देखा 26 ऑफ जनवरी को इनकी स्पीच भी हुई थी और जो झंडा फहराया गया था वो भी आपने देखा होगा, इन्होंने फहराया था। और इस बार अपने यहाँ पे गेस्ट कौन आए थे? तो ये हो जाएंगे इनामुल मैक्रॉन। ठीक है, जब से भारत आजाद हुआ है तब से लेके अभी तक अगर आप देखेंगे तो फ्रांस कितनी बार गेस्ट के रूप में आपको मिल चुका है, दैट इज 6 टाइम्स। अगला, Namdeo Dhondo Mahanor best known for, आपको बताना है ये नाम कौन से फील्ड से जुड़ा हुआ है। क्लास के बाद में आपके लिए एक शॉर्ट वीडियो भी हम शेयर करेंगे। ऑस्ट्रेलियन ओपन समाप्त हो चुका है, उसके बारे में जरा देख लीजिएगा, दो अनाउंसमेंट है उसके अंदर। बताइए <laughs> इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या बनेगा? एक्टर। क्या है? एक्टर, राइट। चलिए ये थोड़ा ध्यान से आंसर करिएगा, ठीक है। हर घर तिरंगा बहुत न्यूज में था, सबके घरों के ऊपर आपने देखा था, इंडियन फ्लैग आपको दिखाई दे रहा होगा। कुछ लोगों ने तो एक घर के इस साइड पे, एक घर के इस साइड पे भी तिरंगा लगाया हुआ था। चलिए आपको बताना है कि ये कॉन्सेप्ट क्या है। तो पहला लिखा हुआ है लोगों को इंकरेज करना कि वो ज्यादा से ज्यादा क्या करें, पेड़ पौधे लगाएं। Sacrifice made for the freedom of the country, लोगों को यहाँ पर इस बात का एहसास कराना कि हमारे देश के जो सोल्जर्स थे उन्होंने अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस किया है, उनके बारे में समझाना है, उनके बारे में बताना। Promoting environment cleanliness, environment cleanliness के लिए यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया था। या सपोर्टिंग लोकल आर्टिशंस, जो लोकल आर्टिशंस हैं उनको सपोर्ट करने के लिए किया गया था। क्या रीजन था? बी, बी इसका आंसर बता रहे हो। अच्छा, देश की आजादी के लिए दिए गए बलिदानों के सम्मान के लिए। अच्छा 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 अच्छा, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, बी इसका राइट आंसर है। अच्छा, मंडे को भी आपका एक ऐसे ही टॉपिक होगा, तो थोड़ा सा अपने आप को रेगुलर कर लीजिएगा, ठीक है। In which country has scientist discovered a hidden passage inside the great pyramid? आपको बताना है कि वहां पर एक नया जो रास्ता है वो डिस्कवर किया गया है। जैसे हम बात करते हैं डार्विन के बारे में, तो डार्विन आर्च हुआ करता था जो अभी हाल ही में टूट गया था, है ना। आपको वैसे ही बताना है कि ये कहाँ पे ढूंढा गया है, तो ये इजिप्ट के अंदर, मिस्र के अंदर अभी हाल ही में इसको ढूंढा गया है। अगला, in which state did the Archaeological Survey of India discover 1300 year old Buddhist stupa? आपको बताना है भारत के अंदर जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर काम करता है, इन्होंने अभी हाल ही में एक बुद्धिस्ट स्टूपा खोजा है जो कि 1300 ईयर पुराना है। बताएं, नेम द प्लेस, जगह का नाम। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा। क्या बनेगा? उड़ीसा के अंदर। अगला, where did the first Bodoland International Knowledge Festival took place in Assam? जब भी हम बोडोलैंड की बात करेंगे ध्यान रखिएगा कि जो बोडो पीपल हैं, जो लोग हैं, वो कहाँ रहते हैं? असम के अंदर। और बोडो भाषा जो है, बोडो जो लैंग्वेज है, इसको भी असम की ऑफिशियल या सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर किया हुआ है। आपको बताना है फेस्टिवल कहाँ होगा।
हम्म, सिलचर, सिलचर बता रहे हो, अच्छा अच्छे, बड़े अच्छे हो ना तुम। इसका आंसर क्या होगा? कोकराझार। कहाँ? कोकराझार। चलिए, तो आई होप कि आपने यहाँ तक सारे क्वेश्चंस को प्रॉपरली अटेम्प्ट किया होगा, ठीक है। अब आपसे हम मुलाकात करेंगे सुबह। अभी आप लोगों के लिए एक शॉर्ट वीडियो आएगा, उसे चेकआउट करेगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन का समापन हो चुका है, विमेंस एंड डबल्स वाला, उसके ऊपर शॉर्ट वीडियो चैनल पे आ गया है और अभी आपको टेलीग्राम पे भी शेयर करेंगे। इसकी पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। कल सुबह आपसे मिलेंगे हम सात बजे, जहाँ पे वीकली एमसीक्यू होगा और उसके बाद में आपके लिए एक शॉर्ट सेशन आएगा कि बहुत सारे लोग भारत से इजराइल जा रहे हैं, तो उसका मेन रीजन क्या है, उसके लिए आपको एक पाँच मिनट का सेशन कल सुबह साढ़े आठ बजे मिलेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर कल। टिल देन खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। और हाँ, अब मंडे को जब आपका क्लास होगा शाम को सात बजे, तो उसमें भी आपका ऐसे ही टॉपिक होगा जो आपका A L P, G D, U P her exam के लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक, क्योंकि ये टॉपिक्स बदलते नहीं है, ये टॉपिक्स एज इट इज रहते हैं, सेम रहते हैं। ऑलराइट, चलिए तो टिल देन खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। कुछ।